मिस्टीरियस संडे के बेहदी खास एपिसोड में आपका फिर से एक बार स्वागत है मिस्टीरियस संडे के एपिसोड में हम चर्चा करते हैं उन रहश्यों पर जिस पर कई सारे लोगों को विश्वास नहीं होता है साथ ही कई बार आपको उन जानकारियों से भी आउगत कराते हैं जिनके बारे में आप अनजान रहते हैं तो लीजिए बेस है मिस्टीरियस संडे एपिसोड बाईस इस एपिसोड में हम जानेंगे उन खतरनाक फलों के बारे में जिनसे हमारी मिर्त्यू हो सकती है तो देर किस बात की चलिए खोलते हैं अक्की फल अक्की फल को जमेका का राष्टी फल भी कहा जाता है यह फल पके हुए पर ही खाना चाहिए क्योंकि कच्चा अकी फल खाकर हमारे सरीर में हाइपोग्लाइसीन नाम का जहर पैदा हो जाता है वैग्यानिकों का दावा है कि यह जहर कच्चे अकी फल में पहले से होता है पके होने पर भी इस फल के बीज बहुत जहरीले होते हैं इसके सेवन से आपको उल्टी बीमारी कोमा हाइपोग्लासीमिया हो सकता है जरुरत से ज़ादा खाने पर आप मर सकते हैं चेरी चेरी का फल बहुत स्वादिष्ट होता है और कई सारे लोगों को भी पसंद है पर इसका बीज बहुत ही कड़वा होता है इसके बीज में एमिक डाली नाम का एक एसिड होता है यह एसिड जब पाचन तंतर में जाता है और वहां के एसिट से मिलता है तो यह साइनाइड बन जाता है जो की एक बहुत खातक जहर है गलती से एक दो बीज अगर आप खा भी लेते हैं तो कोई बात नहीं पर इस फल के बीजों का चून बनाकर सेवन तो बिल्कुल भी नहीं करना चाहिए टमाटर आप यह जानके हिल जाएंगे कि टमाटर का फल एक ऐसा है जिसका सबजी और सलात के रूप में बहुत प्रियोग किया जाता है टमाटर स्वाद और स्वास्त के लिए बेहद उत्तम है पर टमाटर का जो भी हरा भाग होता है यानि पत्ते जड़ और तना वह बहुत ही जहरीले होते हैं कहा जाता है टोमाटीन जो की एक प्रकार का अलकाइड है वह मनुश्य के लिए हलका जहर होता है और यह टोमाटीन टमाटर के हरे भाग में ही पाया जाता है कई सारे जन्तू टमाटर के पौधे का बिल्गुल भी सेवन नहीं करते हैं अथ आप टमाटर के हरे भाग खाने से बचें काजू काजू को कई लोग नट समझते हैं पर काजू वास्तों में नट नहीं बलकि एक बीज है यह एक फल के नीचे लगता है और अजीब तरीके से फैलता है काजू एक स्वादिश्ट उत्पाद है पर कभी भी कच्चा काजू नहीं खाना चाहिए आप जो भी काजू खरीटते हैं वह आमतोर पर भुना हुआ होता है और उसमें कोई जहर नहीं होता है पर काजू का पीड देखकर कच्चा काजू न खाएं कच्चे होने पर काजू एना कार्डिक असिट के साथ कवर होता है और उस असिट से काफी बिमारी होती है अधिक मात्रा में खाने पर वज़़ होता है सेब सेप को दुनिया के सबसे सेहत मन्द फलों में गिना जाता है और बिल्कुल यह पॉस्टिक फल है पर यह आपकी सेहत को नुकसान भी पहुचा सकता है अब आप कहेंगे ऐसा कैसे संबव है और दरसल सेप नहीं सेप के बीज आपको नुकसान पहुचा सकते है कहा जाता है सेप के बीज में इमिग डलीन नाम का तत्तु पाया जाता है यह मनुशी के पेट में जाकर पाचन संबंदी एंजाइम के जब संपर्क में आता है तो साइनाइड रिज करने लगता है अधिक मातरा में सेप के बीज खाने पर आपकी मृत्यू हो सकती है कभी कबार सेप के एक दो बीज हमारे पेट में चले जाते हैं तब कोई ज़्यादा दिक्कत नहीं होती है पर अधिक मातरा में इस बीज को खाना हानिकारक है अता इस से बचें मिश्टीरियस संडे के एपिसोडस में हमें आपकी तरफ से अच्छा रिस्पॉंस नहीं मिलता है आपसे अनरोध है अगर वीडियो पसंद आता है तो लाइक, सेयर और सस्क्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा अगर आप हमसे बात करना चाते हैं तो आप हमें इस्टाग्राम पे भी फॉलो कर सकते हैं चल मिलते हैं मिश्टीरियस संडे के एक नए रोचक और भेहधी खास एपिसोड में अगले संडे को इसी मिश्टीरियस बुक के चैनल पे तब तक रखिए अपना ख्याल मैं मोलू लेता हूँ आप सभी से विदा नमस्कार